जौनपुर एक घटना जो कि 5 सितंबर को एनकाउंटर होता है, उसके बाद akhileshyadav इस मामले को ट्वीट करते हैं कि ये फेक एनकाउंटर है, उसके बाद चर्चा का विषय बन जाता है। इसमें पूरे ऐसे यूपी में नहीं पैसा देखा जा रहा है कि पूरे भारत से भी लोग यहाँ पर पहुँच रहे हैं कि उनके घर पे कि कोई सांत्वना देने तो कोई ये जाने कि आखिरकार क्या वास्तविकता में आखिरकार क्या हुआ था। अभी तो कल की डेट में यूपी STF के द्वारा एक वीडियो भी जारी किया गया है उसकी बहन का, mangesh yadav के, कि मतलब mangesh yadav कितने दिनों से यहाँ पर नहीं आए, तो उसका कहना 3 महीने से तमाम बातें हैं। तो अभी माल्या उन्हीं के यहाँ श्रद्धांजलि दे करके लोटन राम निषाद जी पहुँचे हुए हैं, चूँकि एक बेबाक नेता हैं, तो इनसे हम लोग थोड़ा बात करने का प्रयास करते हैं कि आपके नज़रिए से क्या लगता है। सबसे पहले तो हम आपसे यही जानना चाहेंगे कि ये एनकाउंटर ही किस तरीके से आपके नज़रिए में क्या है,
देखिए, 28 अगस्त को ठठेरी बाजार सुल्तानपुर के सर्राफा मार्केट, जो भरत सोनी की दुकान है, करोड़ों रुपया का सोना और रत्न जड़ित आभूषण जो है कि डकैती में लूटे गए। 3 लाख का नकदी दिखाया गया। और 2 तारीख की घटना है कि अगरौरा गांव है यही बदलापुर विधानसभा का, और यहाँ का एक गरीब गुरबा परिवार का लड़का mangesh yadav, उसको पुलिस वाले जो है कि STF के लोग उठा ले गए और 5 तारीख को, 2 तारीख को घर से ले जाते हैं भोर में उठाकर रात में, और 5 तारीख के भोर में जो है पुलिस से मुठभेड़ दिखाते हैं और उसमें कि इनकाउंटर में जो है कि डकैत जो है कि mangesh yadav मारा गया। इसलिए हम लोगों को वहाँ संदेह क्या है, एकदम सही ये है कि यह फेक इनकाउंटर है, न कि रियल इनकाउंटर है।
ऐसा कैसे?
इसलिए कि 2 वहाँ पर सचिन सिंह हैं, पुष्पेंद्र सिंह हैं, उनके पैर में गोली लगी है और इसके सर को इतना एकदम उड़ गया जैसे कि लगा कि अत्याधुनिक हथियार सटा करके गोली मारी गई है। और पूरी तरह से यह प्रायोजित तरीके से जब वो डकैती का कांड हुआ, akhileshyadav जी बोले कि उत्तर प्रदेश में प्रशा-, प्रशासन पूरी तरह फेल है, पुलिस नाकाम है, दिन दहाड़े डकैती हो रही है, अपराध बढ़ता जा रहा है। तो akhileshyadav से रिच खा करके जो है योगी की सरकार ने एक प्रायोजित तरीके से जो है mangesh yadav की हत्या कराया और एक यादव को और उठाया गया था आजमगढ़ से। यह तो मामला, मामला इतना तुल पकड़ लिया कि akhileshyadav जी को ट्वीट करना पड़ा, राहुल गांधी को भी इस, इस पर बयान देने के लिए आगे आना पड़ा। और 5 तारीख से लगातार मैं भी इस पर आवाज़, आवाज़ उठा रहा हूं कि भाई क्या गोली जो लग-, चल-, लगती है जाति देखकर लगती है क्या? यही कादीपुर में एक का-, मुठभेड़ कांड हुआ था, दिखाया गया था, तो ठाकुर के पैर में गोली लगी थी और तिवारी के जो है कि सर उड़ गया और, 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 और छाती में गोली लगी। इसलिए कहना पड़ता है कि ये फेक इनकाउंटर है। और पूरी तरह डीके शाही का तो चर्चा चल रही है कि चप्पल पहन करके उन्होंने इनकाउंटर किया, और यह इनकाउंटर नहीं है, पूरी तरह फेक इनकाउंटर है, फर्जी इनकाउंटर है। और योगी जी जिस तरह से बयानबाजी कर रहे हैं, तो यह पूरी तरह से जो है ठाकुरवाद का, सामंतवाद का परिचय देने का काम कर रहे हैं।
उनका, उनका तो यही कहना है, अंबेडकर नगर में वो बोले कि मतलब अपराधी है तो मारा ही जाएगा, उनका तो यही वक्तव्य आ रहा था।
उसका जो मास्टरमाइंड था विपिन सिंह, जो भवानी नगर का थाना मोहनगंज अमेठी का रहने वाला है, उसका भाई विवेक सिंह, अनुज प्रताप सिंह आ,
इन लोगों ने तो सरेंडर कर दिया, तो फिर सरेंडर कर देगा तो पुलिस फिर
सरेंडर नहीं, सरेंडर कराया गया। और ये डकैत जो रहे वो डकैतों का नर्सरी वहां पर है। जैसे आजमगढ़ को कभी कहते थे कि आतंकवादियों की एक, एक एरिया है मुस्लिम का, नर्सरी है। मैं तो वहाँ बहुत पहले से आना जाना रहा। मोहनगंज थाना जो है वहाँ पर जो है डकैतों लुटेरों का जो है नर्सरी वहाँ चलती है। और जो डकैती का मास्टरमाइंड रहा विपिन सिंह, उसका भाई विवेक सिंह उसमें रहा है, अनुज प्रताप सिंह, सचिन सिंह, पुष्पेंद्र सिंह, एक बगल के गांव का विनय शुक्ला रहा है। तो और उनको संरक्षण देने का काम अमेठी और सुल्तानपुर के एक एमएलसी हैं सिंह उपनामधारी, एक विधायक हैं, एक मंत्री हैं सिंह उपनामधारी, इन्हीं लोगों के संरक्षण में।
तो क्या तो क्या जिस प्रकार से उन्होंने ट्वीट के माध्यम से akhileshyadav ने कहा है कि मतलब जातिवादी मानसिकता के साथ सरकार काम कर रही है, आपको भी ऐसा लगता है?
बिल्कुल, मैं तो शुरू से बोल रहा हूँ, क्या आ, mangesh yadav क्या मेरी बिरादरी का था क्या? लेकिन गलत हुआ तो गलत का मैंने प्रतिकार किया और कर रहा हूं लगातार और करता रहूंगा। जब विकास दुबे की गाड़ी पलटी गई, ठीक है वो अपराधी था, उसकी दो दिन की ब्याहता सत्रह साल की लड़की खुशी दुबे को किस अपराध में डेढ़ साल पौने दो साल तक बाराबंकी के कारागार में रखा गया, उसके साथ अमानवीय कृत्य किया गया, उसकी आबरू के साथ खिलवाड़ कारागार के अंदर किया गया। और जब मुझे पुलिस कर्मियों ने कुछ हमको बताया कि इस पर आपको आवाज़ उठानी चाहिए, मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इस मुद्दे को उठाया कि विकास दुबे अपराधी था तो उस अपराध की सजा उसकी पत्नी को नहीं मिलनी चाहिए, वह कौन सी अपराधी थी? तो किसी जाति के साथ, राजपूत हो चाहे ब्राह्मण हो, चाहे भूमिहार हो, चाहे कायस्थ हो, चाहे लोहार कुहार अहिर कुर्मी काछी मलाह केवट पाल गड़ेरिया धनगर लोधी किसान हो, अगर गलत होगा तो लोटन राम जो है मुखर होकर उसका विरोध करेगा। और यह फेक इनकाउंटर था, इसलिए akhileshyadav को ट्वीट करना पड़ा और राहुल गांधी को भी समर्थन करना पड़ा।
जी।
तो जहां भी इस तरह का होगा, ये नहीं कि यादव है तो akhileshyadav इसलिए कि akhileshyadav आवाज उठाए, बहुत से यादवों का इनकाउंटर हुआ, लेकिन जहां फेक पुष्पेंद्र यादव का फेक इनकाउंटर हुआ, झांसी में चार सौ छिहत्तर यादव मारे गए थे एक एक दिन। मेरे पास पूरी लिस्ट थी कि हमारे यहाँ विजय यादव को तेईस मई दो हज़ार उन्नीस को मारा गया, दूसरे दिन ओम प्रकाश यादव को शाहगंज जौनपुर में मारा गया, तो फिर तीसरे दिन ओम प्रकाश यादव को जो है कि आजमगढ़ गोपालपुर में मारा गया, akhileshyadav कट्टू को जो है कि अयोध्या में मारते मारते चार सौ छिहत्तरवें नंबर पर जो है पुष्पेंद्र यादव का फेक इनकाउंटर किया गया। और akhileshyadav जी जब वहां पर पुछार करने गए शोक संतप्त परिवार से, यही योगी आदित्यनाथ ने कहा था akhileshyadav जातिवादी है। तो जो पुलवामा में छद्म राष्ट्रवाद के लिए योगी मोदी की सरकार ने एक प्लानिंग के तहत कि जनता को गुमराह करने के लिए, राष्ट्रवाद के भावना भड़काने के लिए सीआरपीएफ के जवानों पर जो आरडीएक्स कहाँ से आया था, आरडीएक्स से इनका राह कहाँ गई, इनका आईबी एलाउ कहाँ गया, इनकी जांच एजेंसी।
चलिए वो वो तो काफ़ी लंबा उधर चला जाएगा।
तो जोगी जी छियालीस जवान मारे गए, पैंतालीस बैकवर्ड थे, तेईस यादव थे, एक मिश्रा थे।
हाँ।
मिश्रा के घर जो है या देवरिया जब पुछार करने गए तो क्या ये सवर्णवाद नहीं कर रहे हैं? अखिलेश यादव किसी निषाद के यहाँ चले जाएं, किसी गुप्ता के यहाँ चले जाएं, किसी यादव के यहाँ चले जाएं तो अखिलेश यादव जातिवादी हैं।
तो अभी ओपी राजभर ने कहा था, एक बयान आपने सुना होगा कि मतलब जब मुस्लिमों के साथ अभी अयोध्या में ऐसा हुआ तब अखिलेश यादव ने ऐसा कुछ ट्वीट नहीं किया, लेकिन जब यादवों पर होता है तो ट्वीट ही करते हैं और समाजवादी सड़क पे भी उतर जाते हैं।
देखिए, वहां पर जो आरोप लगा मोहित खान पर समाजवादी पार्टी का, तो अखिलेश यादव जी ने डीएनए की जांच की मांग किया। दो साल की वो लड़की गर्भवती थी, दो बर, दो महीने की, तो डीएनए पर भी प्रश्न उठा। देखो भाई, हमारी जांच प्रक्रिया में कही है कि किसी पर आरोप लगा देने से वो अपराधी नहीं हो जाता जब तक कि विवेचना की रिपोर्ट नहीं आ जाए। विवेचना पर भी कहीं कहीं प्रश्न चिन्ह खड़ा करना पड़ता है। जैसे अभी आपने कहा ना कि उसकी बहन ने बयान दिया कि तीन महीना से घर नहीं आ रहा था, इस तरह का पुलिस वीडियो जारी की है। आप ही हो, आप रैपुरिया से आए हो और आपको लगाएंगे रिवाल्वर यहीं पर या बैठा देंगे एक कमरे में और आपके घर जाएंगे, आपके भाई के, आपकी पत्नी के, आपके माँ के, यह धमकी देंगे कि आपका बेटा हमारी गिरफ्त में है, जो कहूँ वही करना है।
तो अब हाँ।
आपकी माँ, आपकी बहन, आपकी पत्नी क्या करेंगी आप बताओ? वो लड़की चौदह साल की है, पुलिस ने डरा धमका करके उस तरह के बयान दिलवाया कि वो दो तीन महीना से लापता था, घर नहीं आता था, कहाँ है इसका पता नहीं।
तो मतलब कहने का मतलब कि वो दबाव दबाव में।
वो लड़की डर के मारे उसको भय दिखाया गया, डर के मारे इस तरह का बयान दी। अगर हम लोग बयान नहीं दिए होते, फेक इनकाउंटर का, आ, का विरोध नहीं किए होते तो अरविंद यादव के अभी इनकाउंटर हो गया होता, ढकवा बाजार के भी एक यादव का इनकाउंटर हो गया होता। तो जहां गलत होता है तो गलत है।
जी। जी हाँ।
अगर हाँ, तो ये पुलिस की यही है कहानी।
हम्म।
आप देखो, लेकिन देखो भैया, ये जो इनकाउंटर हुआ है ना, ये फेक इनकाउंटर, फर्जी इनकाउंटर है।
अभी अब
और कहते हैं कि वो कौन सा S T S, S T F, S T F का मतलब एस टी एफ कब बना?
हम्म यूपीएसटीएफ
कल्याण सिंह को जब वो एक शुक्ला गोरखपुर का था, कल, कलराज मिश्रा, कल्याण सिंह को मरवाना चाहते थे उससे, तब कल्याण सिंह ने एसटीएफ के गठन किया था, तो स्पेशल टास्क फोर्स कहते थे।
हम्म।
लेकिन जब से जोगी उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री बने हैं तो स्पेशल ठाकुर फोर्स हो गया है।
अच्छा।
और इसको यह भी कह सकते हो, जो सूची हमारे पास आई है, आ?
हाँ सूची भी
सूची जो आई है, इस सूची को आप देखोगे तो आप खुद कहोगे कि सवर्ण टास्क फोर्स है। डीके शाही ठाकुर जो लीड कर रहे थे एसटीएफ को, फिर उसके साथ विमल कुमार सिंह, राघवेंद्र सिंह, प्रदीप सिंह, महावीर सिंह, सुशी, सुशील सिंह और ब्रिजेश पाठक की बिरादरी के चार नाम हैं इसमें।
हम्म।
ये नीरज पांडे हैं, अमित त्रिपाठी हैं, रामनिवास शुक्ला हैं, अतुल आ, अतुल चतुर्वेदी और एक अमर श्रीवास्तव हैं कायस्थ बिरादरी के। ये ग्यारह की ग्यारह क्या है? सवर्ण, मनुवादी, आरएसएस। इसलिए हम कह, कह रहे हैं जिसे स्पेशल ठाकुर फोर्स था तो अब ये सवर्ण टास्क फोर्स हो गया, जो चुन चुन करके ओबीसी एससी के लोग जो हैं उनको, उनमें दहशत की भावना पैदा करने के लिए दो, दो हज़ार चौबीस में जो बुरी तरह हार मिली है, दो हज़ार सत्ताईस में फिर यादव और गैर यादव का मुद्दा करके, हिंदू मुसलमान का मुद्दा करके जो चुनाव जीतने का ये प्लानिंग बना रहे हैं। योगी आदित्यनाथ जी जातिवाद का नंगा नाच कर रहे हैं, अयोध्या दौड़ दौड़ के जा रहे हैं, मिल्कीपुर और कटेहरी को चुनाव जीतने के लिए लगता है कि पानीपत और तराइन का युद्ध का क्षेत्र बना लिए हैं। लेकिन जिस तरह लोकसभा चुनाव में मुंह की खानी पड़ी, ये लाख कर लें, एक यादव मारा गया, दो मारे जाए, चार यादव मारे। अरे रिजांगला में जब चाइना से युद्ध हुआ था, रिजांगला बॉर्डर पर, चाइना के बॉर्डर पर 114 यादव शहीद हुआ था। तो यादव जो है इससे दहशत में आने वाला नहीं है, ये न्याय की लड़ाई लड़ा है और न्याय की लड़ाई लड़ेगा। और यादव ही ऐसी जाति है जो सामंतों का, गुंडों का और समाज में के साथ गलत करने वालों का सामना करता रहा है, करता रहेगा। अंबेडकर बाद, मंडल बाद सामाजिक न्याय की लड़ाई को लड़ता रहेगा। यादव डरने वाला नहीं है, क्योंकि यादव का अर्थ है बड़ा व्यापक होता है, यातना से मुक्ति दिलाने वाला, दमनकारियों को खत्म करने वाला या रास्ते पर लाने वाला और वक्त पर काम आने वाला। यहाँ किसी गरीब गुरबा, पिछड़े, दलित, वंचित, चाहे सवर्ण समाज का भी अगर वंचित है, गरीब है, अगर उसके साथ अन्याय होता है तो यादव लाठी डंडा लेकर के खड़ा होने की जरूरत हो, चाहे किसी तरह खड़ा हो, यादव समाज जो है खड़ा रहता है और खड़ा रहेगा। और यादव को ये नायक से खलनायक बनाने का जो प्रयास कर रहे हैं, अब अति पिछड़े भारतीय जनता पार्टी के आरएसएस के बहकावे में आने वाले नहीं।
अभी आप घर पे गए थे, क्या बातचीत हुआ परिवार वालों से?
परिवार उनके दादा मिले थे और, और भी परिवार के सदस्य थे, और वो लोग न्याय की गुहार कर रहे हैं कि लड़के को उठा के ले जाया गया। वो
अभी क्या मतलब सिस्टर और माता पिता उनके घर पे नहीं है क्या इसमें?
हाँ, कहीं वो लोग गए हैं, उनके दादा उदा थे, चाचा उचा थे लड़के के।
हम्म। हाँ, क्या बात हुआ उन लोग से?
वही हुआ कि गलत हुआ है, लेकिन आप लोग आ जा रहे हैं तो हम लोगों को बड़ा बल मिल रहा है। अब बेटा तो मेरा चला गया, वो आ नहीं सकता, लेकिन कि इस दुख की घड़ी में हम लोगों को संबल बन करके खड़ा होने की जरूरत है। और कुल मिला करके आज Mangesh yadav मारा गया, अगर इस पर हम लोग मुखर नहीं होंगे तो कल कोई दूसरा यादव मारा जाएगा, फिर लोटन राम निषाद की बारी आ जाएगी, किसी दिन राजभर चौहान की बारी आ जाएगी, किसी दिन कुशवाहा और पटेल जी की बारी आ जाएगी। अभी पटेल जी को देखो बारी आ गई थी ना, ललितपुर में क्या हुआ, साझे का भट्टा चल रहा था, लाभांश का हिस्सेदारी की बात हुई और तीन जोगी के बिरादरी के सरहंग सामंती ठाकुर घर में घुस करके पेट्रोल डाल करके जला दिए और स्थानीय पुलिस जो है तीन दिनों तक मुकदमा नहीं कायम किया। यह है अभी एक ठाकुर आर्थर सिंह है, भारतीय जनता पार्टी के नेता का बेटा, दो पाँच छः तारीख को जन्मदिन की पार्टी मनाने के लिए दो लड़कियों को चौराहे से उठाता है। ठाकुरों की गिरफ्तारी सामान्य तौर पर होती है और एक निषाद और एक अंसारी मुसलमान को गोली मार दिया जाता है। कुशीनगर की घटना है, महाराजगंज के सोहनी सोहनी गांव का। तो यह हाल चल रहा है कि थाने पर जाओ, बैकवर्ड हो, दलित हो, पिछड़े हो, गाली देकर के भगा दिया जाता है, एफ आई आर दर्ज नहीं होता है। कहीं पिछड़े दलित की महिला बेटी अगर उसके साथ छेड़खानी होती है, बलात्कार होता है, एफ आई आर दर्ज कराने जाते हैं तो कई घटनाएं आ गई कि वो गई न्याय मांगने और फिर दोबारा बलात्कार की शिकार हो गई। यह जोगी की सरकार में चल रहा है। बहन बेटियों की इज्जत आबरू सुरक्षित नहीं है, पिछड़ों का मान, दलितों वंचितों का मान सम्मान असुरक्षित ही असुरक्षित है। राह चलना इस समय मुश्किल है।
तो इस अब केस में आप लोग किस तरह की जांच की मांग कर रहे हैं?
पुलिस हम लोग उसी तरह की जांच की मांग कर रहे हैं जैसे पीलीभीत में एक फेक इनकाउंटर में दो तीन जो है कि सिख समाज के लोगों की हत्या की गई थी और माननीय उच्चतम न्यायालय ने उसका संज्ञान लिया था और उसकी जांच हुई। 18 पुलिसकर्मियों को दोषी मानते हुए 302 का मुकदमा पंजीकृत हुआ, आजीवन कारावास की सजा हुई, उनकी नौकरियों में जो वेतन के रूप में अर्जन किए थे उसकी रिकवरी हुई। इसी तरह के न्याय की मांग हम लोग मंगेश के परिवार के लिए भी कर रहे हैं और न्याय की लड़ाई लड़ते रहेंगे।
चलिए बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए Lotan ram Nishad जी हमारे साथ जुड़े हुए थे और Mangesh yadav के घर से अभी होकर लौटे हैं, तो हमने सोचा इनसे मुलाकात किया जाए और इनसे बात करने का प्रयास किया जाए कि आखिरकार Mangesh yadav, एक बात और इसमें निकल के आ रही है कि आठ केस और एक लाख रुपए का इनामिया भी बताया जा रहा है, मतलब इसमें, और एक बार जेल भी होकर के आया है, मतलब किसी छिनैती के ही मामले में।
इनामी कब घोषित किया गया? लेकिन ये क्षेत्र के पूरा हम तो भैया यादव बचा कह देगा कि नहीं कोई मामला था, निषाद भी नहीं कह देगा, मान लिया। ठाकुर बाबन भी कह रहे हैं कहीं उस लड़के को कहीं छिनैती का भी मामला, चोरी का मामला कभी हम लोग सुने ही नहीं थे। उसके पिताजी रहते थे गुजरात में, वो कभी कभी पिता के काम में हाथ बटाने गुजरात चला जाया करता था। तो ऐसा मामला मुकदमे तो यार में Lotan ram Nishad के ऊपर दस बरस पहले का दिखा दिया जाएगा, गैंगस्टर लगा दिया जाएगा। यह तो उत्तर प्रदेश सरकार और विशेषकर भारतीय जनता पार्टी की सरकार में तो यह बहुत छोटा काम है। और इनाम दो तारीख को उठाते हैं घर से, दो तारीख को पचास हजार इनाम, तीन या चार तारीख को एक लाख का इनाम। इतना बड़ा अपराधी डकैत उसको बना दिए बाईस साल के लड़के को। तो यह तो पुलिस के बाएं हाथ का खेल होता है। और सरकार जब चाह दे तो अच्छे अच्छे लोगों को, को जो है कि बहुत सीधे साधे संतों को भी अपराधी ये बना सकते हैं।
तो मतलब फाइनली आप ये मानते हैं कि ये एनकाउंटर फेक एनकाउंटर है?
फेक इनकाउंटर पूरी तरह फेक इनकाउंटर है।
हाँ।
और बहन मायावती जी जो भाजपा का बी टीम बन करके, भाजपा की प्रवक्ता बन करके जिस तरह इसे रियल इनकाउंटर बता रही हैं, तो क्योंकि मायावती का चाल और चरित्र ही ऐसा रहा है कि Mayawati is a mother of fake encounter. 2007 से 12 के बीच सबसे ज़्यादा इनकाउंटर अगर हुआ, फेक इनकाउंटर हुआ तो मायावती ने कराया और सभी पिछड़ों को मरवाया। नरेश केवट हो, शंकर केवट हो, उमर केवट हो, भवानी भवानी केवट हो, नरे, नरेशा धीमर हो, ये फेक इनकाउंटर इनका हुआ था। सत्रह निषादों का फेक इनकाउंटर हुआ था। और घनश्याम केवट और ददुआ कुर्मी का तो मुठभेड़ हुआ जिसमें दोनों तरफ से वो भी मारे गए और दो दो चार चार पाँच पाँच छः छः पुलिस वाले भी मारे गए। वह मुठभेड़ था जो ददुआ का हुआ था, जो घनश्याम केवट का हुआ था।
तो ददुआ का ददुआ तो STF के द्वारा मारा गया था उस समय।
अरे मुठभेड़ हुआ भाई, सात घंटा आठ घंटा गोली चली, घनश्याम केवट चौवन घंटे रात दिन गोली चलती रही, तब जाकर के वो भी मारा गया।
हम्म हाँ। हम्म हम्म हम्म।
मार मार भी नहीं पाते पुलिस अगर सहारा चैनल वाला लाइव नहीं दिखाया होता तो उसमें भी कई पुलिस वाले मारे गए। तो इसको इनकाउंटर कहते हैं कि आमने सामने पुलिस वाला भी मरेगा, अपराधी डकैत लुटेरा भी मरेगा। ये नहीं कि पुलिस को एक छर्रा नहीं लगा और उसकी खोपड़ियाँ उड़ गई। ये फेक इनकाउंटर है पूरी तरह। Mangesh yadav की हत्या उठाकर घर से और उसको पाँच पा, पा, पाँच तारीख को, पाँच सितंबर को सर में सटा करके जो है ए के सैंतालीस से उड़ाया गया।
चलिए चलिए जी चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। देखिए हमारे साथ लोटन राम निषाद जी जुड़े हुए थे, अभी mangesh yadav के घर से होकर के लौटे, तो इनका कहना है कि ये एनकाउंटर तो फेक एनकाउंटर है, लेकिन इस एनकाउंटर के बारे में आप क्या सोचते हैं और उस बहन के बयान के बारे में आप क्या सोचते हैं जो कि हम लोग ने लिया, तो उसका कहना था कि आ, हमारा भाई यहीं पर था, लेकिन वहीं यूपी एसटीएफ का एक, एक वीडियो जारी करते हैं, उसमें वो कहते हैं कि आ, उसमें कि तीन महीने से वो मुंबई से आया ही नहीं है, चूँकि अपने पिताजी के पास वहीं रहता था, ट्रक सीखता था, ऐसा मतलब कहना है वीडियो में उस दिखाया गया। चलिए इस पूरे घटनाक्रम के बारे में आप क्या सोचते हैं कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thanks for watching this video.